Hello students, welcome back to Prabha classes. आज हम डिस्कस करेंगे recently case Arunachala Gounder dead by LRS versus Ponnuswamy 2021 का ये केस है आपका और ये HINDU SUCCESSION ACT 1956 से रिलेटेड है। देखिए, केस पे जाने से पहले हम जो HINDU SUCCESSION ACT है 1956 का, उसकी कुछ इंपॉर्टेंट प्रोविजंस देख लेते हैं इस केस से रिलेटेड। सेक्शन 14 क्या कहता है? Property of a female Hindu to be her absolute property, के जो हिंदू महिला है उसकी संपत्ति उसकी आत्यंतिक अपनी संपत्ति होगी। अब सेक्शन 14 क्लॉज 1 क्या कह रहा है? Any property possessed by a female Hindu whether acquired before or after the commencement of this act shall be held by her as full owner thereof and not as limited owner. ये कह रहा है कि ऐसी कोई भी प्रॉपर्टी जो पोजेशन में है एक हिंदू फीमेल के, वेदर भले ही वो एक्वायर्ड की गई हो बिफोर और after the commencement of this act, इस एक्ट के प्रारंभ से यानी कि जब ये एक्ट एग्जिस्टेंस में आया, इस एक्ट के आने से पहले या फिर बाद में क्या की हो उसने, एक्वायर की हो, shall be held her as full owner, वो उस प्रॉपर्टी की एक फुल ओनर जैसे कहते हैं पूर्ण स्वामी कहलाई जाएगी, thereof and not as a limited owner. यहाँ पे ये कह रहा है कि वो फुल ओनर मानी जाएगी, ना कि एक लिमिटेड ओनर। इन शॉर्ट अगर मैं कहूँ तो जो हिंदू वुमेन है उसके जो पोजीशन में अगर कोई भी प्रॉपर्टी है, चाहे वो इस एक्ट से पहले की हो या फिर इस एक्ट के बाद उसने क्या की हो, एक्वायर्ड की हो, अर्जित की हो, तो उसके द्वारा जो है वो जो संपत्ति है वो उसकी पूर्ण स्वामी होगी, यानी कि उसकी फुल ओनर होगी, ना कि उसकी परिसीमित या सीमित ओनर होगी। उसको उस पे फुल राइट होगा, फुल ओनरशिप होगी।
हम्म, देखिए अब जो हमारा सेक्शन 14 है उसमें एक्सप्लेनेशन दी हुई है सेक्शन 14 क्लॉज 1 के बाद। ये क्या कह रही है एक्सप्लेनेशन? इन दिस सब सेक्शन, यानी कि इस सब सेक्शन में, इन दिस सब सेक्शन का मतलब है सेक्शन 14 क्लॉज 1 में जो वर्ड प्रॉपर्टी यूज किया गया है, यानी कि जो हिंदू महिला की संपत्ति, यानी कि हिंदू महिला की जो संपत्ति वर्ड यूज किया गया है उसके अंदर क्या-क्या इंक्लूड्स हैं, वो ये जो एक्सप्लेनेशन है, स्पष्टीकरण है, वो बताता है। तो क्या-क्या इंक्लूड्स है, ये कहता है both movable and immovable property, यानी कि चल और अचल दोनों प्रकार की संपत्ति प्रॉपर्टी में इंक्लूड्स हैं जो कि एक्वायर्ड की गई हैं बाय अ फीमेल हिंदू, एक हिंदू महिला के द्वारा। अब हिंदू महिला के द्वारा मूवेबल और इमूवेबल प्रॉपर्टी जो उसने एक्वायर्ड की है उस प्रॉपर्टी के अंदर इंक्लूड्स है, लेकिन वो उसने एक्वायर्ड कैसे की है, तो बाय इनहेरिटेंस और डिवाइस, चाहे वो उसने विरासत से प्राप्त की हो या फिर एट अ पार्टीशन, किसी विभाजन में प्राप्त, विभाजन के थ्रू, डिवाइडेशन के थ्रू प्राप्त की हो, या फिर इन लिeu ऑफ मेंटेनेंस, जो भरण पोषण है उसके स्थान पर प्राप्त की हो, या फिर एरियर्स ऑफ मेंटेनेंस, यानी कि जो भरण पोषण का बकाया है उसके तौर पर रिसीव की हो, एक्वायर्ड की हो, या फिर बाय गिफ्ट, या फिर किसी दान के द्वारा प्राप्त की गई हो, फ्रॉम एनी पर्सन, किसी भी व्यक्ति के थ्रू, यानी कि चाहे किसी भी व्यक्ति के थ्रू उसने जो मूवेबल या इमूवेबल प्रॉपर्टी गिफ्ट में रिसीव की है, no matter whether a relative और नॉट, ये मतलब नहीं है कि वो आप उसका रिलेटिव ही हो, वो कोई भी हो सकता है। बिफोर, अब यहाँ पे एक वर्ड यूज है बिफोर, एट और आफ्टर हर मैरिज, चाहे वो उसने जो यहाँ पे गिफ्ट की बात हो रही है, चाहे उसने वो जो गिफ्ट रिसीव किया है वो बिफोर मैरिज किया हो, मैरिज के समय पे रिसीव किया हो, या फिर मैरिज के बाद रिसीव किया हो, तो वो भी उसकी जो प्रॉपर्टी के अंदर इंक्लूड्स होगा। और बाय हर ओन स्किल, या फिर उसने खुद अपने कौशल का यूज करते हुए अपने कौशल से वो, अ, अर्न की हो प्रॉपर्टी, या फिर एक्सर्शन, या कि या फिर अपने श्रम के तौर पर उसने अपने श्रम से वो, अ, परिश्रम से वो रिसीव की हो, और बाय परचेज और बाय, बाय प्रिस्क्रिप्शन, चाहे वो उसने खुद परचेज की हो, वो क्रय की हो, या फिर जो प्रॉपर्टी है वो उसने चेत भोग के तौर पर उसने, अ, सुखाधिकार जैसे लाइक प्राप्त की हो, और या फिर एनी अनदर मैनर, या फिर किसी अन्य तरीके से उसने क्या की हो, एक्वायर की हो, व्हाटसोएवर।
And also any such property और ऐसी property held by her as स्त्री धन, तो इस तरह की जो भी संपत्ति उसने एक्वायर्ड की है उसको स्त्री धन कहा जाएगा immediately before the commencement of this act. यानी कि और किसी भी मैनर से उसने जो ऐसी कोई प्रॉपर्टी जो रिसीव की गई हो जो कि उसको इस एक्ट से पहले स्त्री धन के रूप में काउंट होती हो, तो वो आपका सारा उसका स्त्री धन ही माना जाएगा। तो यहाँ पर जो प्रॉपर्टी वर्ड यूज किया गया है सेक्शन 14 क्लॉज 1 के अंदर, उसको ये एक्सप्लेन करता है कि वो जो प्रॉपर्टी है हिंदू महिला की, उस प्रॉपर्टी के अंदर क्या-क्या इंक्लूड्स होता है। नेक्स्ट आपका सेक्शन 14 क्लॉज 2 ये क्या कह रहा है? Nothing contain in sub section clause 1 shall apply to any property. जो सब सेक्शन 1 है उसमें जो भी प्रॉपर्टी दी है उस प्रॉपर्टी के अंदर इंक्लूड नहीं होगा। क्या नहीं होगा? जो उसने एक्वायर्ड की हो property way of gift, under a will, यानी कि गिफ्ट के तौर पर, किसी वसीयत के तौर पर, और एनी अदर इंस्ट्रूमेंट, किसी और अन्य लिखित के द्वारा, अंडर अ डिक्री, किसी डिक्री के अंदर, order of a civil order या फिर किसी सिविल ऑर्डर के थ्रू, अंडर एनी अवार्ड, किसी पंचायत के through, where the term of gift, जहाँ पर भी जो गिफ्ट और विल और अदर इंस्ट्रूमेंट, अन्य लिखित और जो डिक्री या फिर ऑर्डर और जो अवार्ड है उसकी टर्म्स अगर प्रेस्क्राइब अ रेस्ट्रिक्टेड स्टेट, अगर जो उसकी जो, वो जो विल है आपकी, जो गिफ्ट है, डिक्री, अदर इंस्ट्रूमेंट, ऑर्डर और अवार्ड है, अगर वो रेस्ट्रिक्टेड स्टेट में है, restricted state means restricted property यानी कि निर्बंधित संपदा, यानी कि जिस पे रेस्ट्रिक्शन लगे हुए हैं, तो वो आपके सेक्शन 14 क्लॉज 1 जो है वो उसके ऊपर अप्लाई नहीं होगा। जो सेक्शन 15 है आपका वो क्या कहता है, वो जनरल रूल बताता है सक्सेशन का। In case of a female Hindu, अगर कोई हिंदू महिला है उसकी जो प्रॉपर्टी है उससे रिलेटेड वो सक्सेशन के जनरल रूल्स बताता है। क्या कहता है सेक्शन 15 क्लॉज 1 कहता है the property of a female Hindu dying intestate, अगर जो कोई हिंदू महिला निर्वसीयत जो उसकी मृत्यु हो जाती है, यानी कि बिना वसीयत किए हुए अगर उसकी मृत्यु हो जाती है, तो shall devolve according the rule set out in section 16। तो जो रूल आपका सेक्शन 16 है उस रूल के अकॉर्डिंग सेट आउट की जाएगी। यानी कि सेक्शन 16 में क्या बताया हुआ है, एक आपका मैनर बताया हुआ है, क्रम बताया हुआ है, ठीक है, कि किस तरह से उसका वितरण किया जाएगा, यानी कि उसको डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। तो इसमें क्या कहता है, सेक्शन 15 क्लॉज 1 का ए कहता है कि जब भी कोई हिंदू महिला बिना वसीयत किए हुए मर जाती है तो उसकी प्रॉपर्टी जो आपकी डिवॉल्व होगी वो फर्स्टली सबसे पहले उसके सन यानी कि पुत्र, डॉटर, पुत्री और उसके हस्बैंड में क्या होगी, वो डिवॉल्व होगी। मींस जो हिंदू महिला है यानी कि जो मृत हिंदू महिला है उसकी जो प्रॉपर्टी है वो उसके बेटे को, उसकी बेटी को और उसके हस्बैंड में डिवाइड कर दी जाएगी। अगर जो हिंदू महिला है उसका कोई सन नहीं है, डॉटर नहीं है और हस्बैंड नहीं है, तो उस कंडीशन में सेकेंडली जो हायर्स ऑफ हस्बैंड है, ठीक है, हस्बैंड के जो उत्तराधिकारी हैं उनको चली जाएगी, फिर उनमें डिवॉल्व हो जाएगी। उसके बाद थर्डली बात करता है कि अगर सन नहीं है, कोई डॉटर नहीं है, हस्बैंड भी नहीं है और जो हस्बैंड्स हैं उसके लीगल हेयर्स भी नहीं है, तो वहाँ पर जो मदर है एंड फादर, उसकी मदर और फादर को वो प्रॉपर्टी चली जाएगी जो भी उस हिंदू महिला की प्रॉपर्टी होगी। उसके बाद फोर्थ, अगर वो भी नहीं है, मदर एंड फादर भी नहीं है, तो जो हेयर्स हैं ऑफ फादर, फादर के वारिसों को चली जाएगी। और अगर फादर के वारिस भी नहीं है तो वहाँ पर जो हेयर्स ऑफ मदर हैं यानी कि जो माता के वारिस हैं उनको जो है डिवॉल्व कर दी जाएगी। यानी कि इन शॉर्ट कि जो हिंदू मृतक महिला है उसकी जो प्रॉपर्टी है अगर वो बिना वसीयत के मर जाती है तो वहाँ पर सबसे पहला जो राइट होगा वो उसके बेटे का, बेटी, बेटों का, बेटियों का और उसके हस्बैंड का होगा। अगर इनमें से कोई भी जीवित नहीं है तो फिर उसके जो हस्बैंड है उसके हेयर्स जो हैं, वारिस जो हैं, उनको चला जाएगा। हस्बैंड के हेयर्स भी नहीं है तो फिर उसके जो महिला है उसके मदर एंड फादर को चली जाएगी वो प्रॉपर्टी। उसके मदर एंड फादर भी जीवित नहीं है, वो भी, उनकी भी डेथ हो गई हो तो हेयर्स ऑफ फादर यानी कि जो हायर्स फादर के हैं उनको चली जाएगी वारिसों को। और लास्ट में अगर फादर के वारिस भी नहीं है तो फिर किस मदर के वारिसों को वो डिवॉल्व हो जाएगी। अब जो सेक्शन 15 का क्लॉज 2 है ये क्या कहता है, अब इसको देखते हैं। Notwithstanding anything contained in subsection clause 1, यानी कि ये ये कह रहा है कि जो सब सेक्शन 1 है उसे आप भूल जाइए। देखिए जहाँ notwithstanding withstanding word use आता है एनीथिंग, तो उसमें ये मतलब होता है कि इससे पहले जो बातें कही थी वो आप साइड में रख दीजिए, अब जो हम कह रहे हैं उसको ध्यान दीजिए, ठीक है। तो यानी कि जो सब सेक्शन 1 है उसके होते हुए भी इस सब सेक्शन 1 का इफेक्ट नहीं पड़ेगा। किस चीज पर?
एनी प्रॉपर्टी, किसी ऐसी प्रॉपर्टी पर inherit by a female Hindu जो कि फीमेल हिंदू को प्राप्त हुई है फ्रॉम हर फादर, उसके किससे, उसके पिता से प्राप्त हुई है या फिर उसकी मदर से प्राप्त हुई है, shall devolve in absence of any son और डॉटर ऑफ डिसीज्ड, यानी कि अगर जो, अगर कोई हिंदू महिला है और उसने अपने पिता से जो है इनहेरिट विरासत में कोई प्रॉपर्टी मतलब रिसीव की है या मदर से रिसीव की है और उसके कोई पुत्र नहीं है या उसकी कोई पुत्री नहीं है, सन नहीं है, कोई डॉटर नहीं है, ठीक है, और सन और डॉटर के अंदर जो इंक्लूड करता है childrens of any pre deceased son और डॉटर, कि अगर मान लीजिए उसका कोई सन जीवित नहीं है या फिर उसका, उसकी कोई डॉटर जीवित नहीं है, या फिर हो सकता है कि उसके किसी सन की अगर शादी हो गई थी तो उसके अगर कोई बच्चे हैं, ठीक है, अगर बच्चे हैं तो उनको जाएगी, और अगर बच्चे भी नहीं हैं, ठीक है, ना ही उसके बेटे के कोई प्री डिसीज्ड जो सन है उसके ना तो डॉटर है ना सन है, तो वहाँ पर not upon their heirs referred in subsection 1 in the order specified herein but upon the heirs of father, तो वहाँ पर जो प्रॉपर्टी है वो किस में चली जाएगी, उसके फादर में। यानी कि अब ये सेक्शन 15 क्लॉज 2 ये कह रहा है कि अगर कोई हिंदू महिला, अ, बिना, अ, अपने वसीयत किए हुए उसकी मृत्यु हो जाती है तो उस कंडीशन में अगर वो जो प्रॉपर्टी है, कोई भी ऐसी प्रॉपर्टी जो उसने अपने फादर या मदर से रिसीव की है, तो वहाँ पर अगर उसकी मृत्यु के बाद उसका ना तो कोई बेटा है, ना बेटी है, ना नाती है, ना नातिन है, ना फिर, अ, जो, अ, पोता है, ना पोती है, अगर ये नहीं है तो वो प्रॉपर्टी वापस किस में चली जाएगी, उसके फादर के हेयर्स में चली जाएगी, यानी कि जो उसके पिता के वारिस हैं उनमें ही वो प्रॉपर्टी क्या हो जाएगी, वापस चली जाएगी, अगर वो जो कोई भी प्रॉपर्टी उसने अपने फादर से विरासत में प्राप्त की है। अब क्लॉज बी इसका क्या कह रहा है, क्लॉज बी ये कह रहा है कि एनी प्रॉपर्टी, ऐसी कोई भी property inherit by a female Hindu from her husband और from her father in law, अगर जो हिंदू मृतक हिंदू महिला है जो कि बिना वसीयत के जिसकी मृत्यु हो गई है, अगर उसने कोई प्रॉपर्टी अपने हस्बैंड से या फिर अपने ससुर से प्राप्त की है तो shall devolve in the absence of any son, तो जो वो प्रॉपर्टी है वो डिवॉल्व हो जाएगी किसमें, उसके हेयर्स, जो हस्बैंड है, हस्बैंड के जो हेयर्स हैं यानी कि जो उसके वारिस हैं उसमें डिवॉल्व हो जाएगी। कंडीशन क्या है कि उसके ना तो कोई सन जीवित होना चाहिए, यानी कि जो महिला है अगर उसका कोई सन बेटा नहीं है, बेटी नहीं है, या फिर उसके जो पोता पोती या नाती या नातिन नहीं है, तो उस कंडीशन में वो प्रॉपर्टी किसके पास चली जाएगी, जो हस्बैंड है उसके हेयर्स में। यानी कि इन शॉर्ट अगर कहा जाए कि अगर कोई हिंदू महिला है और वो बिना वसीयत करे हुए उसकी मृत्यु अगर हो गई है, तो अगर उसने जब वो जीवित थी कोई ऐसी प्रॉपर्टी जो उसने अपने फादर से रिसीव की है, विरासत में प्राप्त की है, तो अगर उसके कोई बेटे नहीं है, बेटी नहीं है, या उनके बेटे या बेटी कोई बच्चे जीवित नहीं है, तो वो प्रॉपर्टी वापस चली जाएगी उसके फादर के जो वारिस हैं उन पर। दूसरी ये जो सेक्शन 15 क्लॉज जो बी है, ये क्या कह रहा है, सेक्शन 15 क्लॉज 2 सब क्लॉज बी ये कह रहा है कि अगर कोई हिंदू महिला है और बिना वसीयत के उसकी डेथ हो गई है, तो वहां पर जो वो प्रॉपर्टी है, अगर उसने अपने हस्बैंड से कोई प्रॉपर्टी रिसीव करी है इनहेरिट में, विरासत में, या फिर अपने ससुर से प्राप्त की है, तो उसकी डेथ के बाद अगर उसका कोई बेटी नहीं है, बेटा नहीं है, या बेटी है बेटा बेटा जो है उसके बच्चे भी नहीं है, तो उस कंडीशन में वो प्रॉपर्टी चली जाएगी उसके हस्बैंड यानी कि पति के वारिसों को। अब ये चीज आपको I hope कि अच्छे से समझ में आई होगी। अब हम डिस्कस करते हैं जो केस है हमारा आज का। देखिए ये जो केस है हमारा 20 जनवरी 2022 को जजमेंट ये आया है, Arunachala Gounder डेड मृतक by LRS versus Ponnuswamy 20 January 2022। Arunachal Gounder मृतक Pannuswamy 20 जनवरी 2022 का ये आपका केस है, जिसमें अगर बेंच अगर कहें तो टू जजेस की आपकी बेंच इसमें बैठी हुई थी, जस्टिस अब्दुल एस अब्दुल नजीर और जस्टिस न्याय कृष्ण मुरारी। इसमें इन्होंने क्या कहा है इन शॉर्ट में अगर कहें तो daughter to inherit father self acquire property and to get preference over others. ये कह रहा है कि जो हिंदू कानून है उसके तहत मरने वाले पिता की स्व अर्जित संपत्ति विरासत में लेने में बेटी सक्षम है। यहाँ पर जो आपका एक केस लॉ इससे पहले आया था जो कि विनीता शर्मा वर्सेस राकेश शर्मा 2022 का वो केस था, जो एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी थी उससे रिलेटेड उसमें जजमेंट दिया गया था। यहाँ पे जो अगर कहा जाए तो जो मेन इशू है वो है आपकी सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी यानी कि स्व अर्जित जो संपत्ति है उससे रिलेटेड। अब इसके फैक्ट्स हम।
देखिए, इस केस में एक पर्सन थे जिनके दो सन थे, जिसमें पहले का नाम था मुरप्पा एंड सेकंड का नाम था रामास्वामी। जो मुरप्पा थे ये बड़े बेटे थे और रामास्वामी छोटे बेटे थे। यहाँ पे जो मुरप्पा हैं उनकी डेथ हो जाती है 1949 में। वहीं पर जो उनकी प्रॉपर्टी होती है वो उनकी डॉटर, उनकी एक डॉटर होती है, सिर्फ एक डॉटर होती है जिसका नाम होता है कपाई अम्मल, उनको चली जाती है। वहीं पर अगर हम रामा स्वामी की अगर बात करें तो इनके पाँच संतान थी, जिसमें एक बेटा था और पाँच बेटी थी। पहले बेटे का नाम था गुरुंथा, सेकंड जो डॉटर थी इनकी उनका नाम था थंगम्मा, नेक्स्ट इनकी बेटी का नाम था रमायम्मल, फोर्थ बेटी का नाम था इलायम्मल और नेक्स्ट जो फिफ्थ बेटी थी इनका, इनका नाम था नलायम्मल। अब यहाँ पर सिचुएशन ये थी कि जो मुरप्पा थे, यानी कि जो मुरप्पा थे उनकी जब डेथ हो गई तो वो डेथ उनकी हुई थी 1949 में। वहीं जो कपाई अम्मल थी इनकी भी कुछ समय के बाद डेथ हो जाती है और इनकी डेथ होती है 1967 में। कपाई, जो कपाई अम्मल थी। अब क्वेश्चन यहाँ पर ये आता है कि जो कपाई अम्मल के पास प्रॉपर्टी है वो प्रॉपर्टी कहाँ जाएगी, जो कि कपाई अम्मल थी उनके कोई वारिस नहीं था। तो उस कंडीशन में हम यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर जो मुरप्पा गौंडियर थे जो कि सन थे किसके, गुरुंथा गौंडियर के, और रामास्वामी गौंडियर सन थे आपके गुरुंठा, दोनों सन थे गुरुंठा गौंडियर के। अब यहाँ पे जो इनकी मृत्यु है यहाँ पे दिख रहा होगा 1949 में इनकी डेथ हो जाती है। उनकी बेटी जो कपाई अम्मल उनकी डॉटर थी उनकी डेथ भी 1967 में हो जाती है। अब यहाँ पे जो रामास्वामी गौंडियर थे इनके जो कि प्री डिसीज थे वो उनके भाई थे जो मुरप्पा गौंडियर थे। अब जो आपके ये मुरप्पा गौंडियर थे इनके जो संतानें थी ये गुरुंथा गौंडियर, थंगम्मा, रामैया अम्मल, इलैया अम्मल और नलम्मल। तो यहाँ पर क्या था कि जो इनके बेटे थे इन्होंने ये क्लेम किया कि क्योंकि जो मोरप्पा गौंडियर थे उनकी डेथ 1949 को हुई थी, तो जो प्रॉपर्टी है वो किसमें जानी चाहिए, सारी प्रॉपर्टी जो है उसके जो रामास्वामी थे उनके पिता के वारिसों में जानी चाहिए। क्यों? क्योंकि 1949 से पहले जो डॉटर्स थी उनको property me right नहीं होता था। तो जो गुरुता गौंडियर थे इन्होंने प्रॉपर्टी के लिए क्लेम किया। वहीं पर जो आपकी जो थंगाम्मल थी, जो कि आप केस में नाम सुन रहे होंगे, ये Arunachala Gounder, ठीक है, हम्म, ये जो है जो डिसीज जो थंगायम्मल थी उनकी भी डेथ हो गई है, उनके एलआर थी। तो यहाँ पर जो उनकी बेटी थी थंगायम्मल, उन्होंने भी, उनका भी अपना एक क्लेम था। उनका क्लेम ये था कि जो गुरुंथा गौंडियर हैं अगर ये जो प्रॉपर्टी है रिसीव करते हैं किसके, जो मुरप्पा गौंडियर की प्रॉपर्टी अगर जो गुरुंठा गौंडियर रिसीव करते हैं तो वो केवल सोल प्रॉपर्टी ओनर नहीं होंगे बल्कि उन्हें भी प्रॉपर्टी में पार्ट चाहिए, क्योंकि जो प्रॉपर्टी है अब 1957, 1956 की जो मतलब जो succession act है उसमें जब अमेंडमेंट हुआ था 2005 में, तो उसमें भी आपकी जो महिलाएँ हैं उनको जो है अब राइट है प्रॉपर्टी में। तो यहाँ पर इश्यूज जो थे, अब कौन-कौन से इश्यूज हो, रेज हो रहे हैं हम आगे चल के ये देख लेते हैं। अब जो इश्यूज बन रहे थे, इश्यूज में पहला इशू क्या था कि what is the nature of the property, कि जो प्रॉपर्टी है उसका नेचर क्या है, किस तरह की, किस टाइप की वो प्रॉपर्टी है, वो आपकी एंसेस्टर प्रॉपर्टी है या फिर वो आपकी सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी है। नेचर पहले तो प्रॉपर्टी का नेचर डिसाइड करना था कि किस तरह का, किस तरह का नेचर है प्रॉपर्टी का। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन था कि जो कोर्स ऑफ सक्सेशन है वो किस तरह का होगा if it is a separate property, अगर ये सेपरेट प्रॉपर्टी है तो। नेक्स्ट अगर बात करें, नेक्स्ट इशू क्या था कि whether a sole daughter could inherit father separate property dying intestate, जो कि आपके अगर कोई फादर है, अगर उनकी मृत्यु हो गई है इंटेस्टेड बिना वसीयत किए हुए, तो जो उनकी सोल डॉटर है, एकमात्र इकलौती पुत्री है, क्या वो अपने पिता की जो प्रॉपर्टी है वो इनहेरिट विरासत में, उत्तराधिकार में प्राप्त कर सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका कि what would be the order of succession, कि जो ऑर्डर ऑफ सक्सेशन है कि जो क्रम है सक्सेशन का वो किस तरह से होगा after the death of such daughter, कि अब जो है अगर कोई डॉटर मर गई है, वो भी जो है इंटेस्ट, इंटेस्टेड मर चुकी है, तो वहाँ पर जो प्रॉपर्टी है उसका सक्सेशन यानी कि उसका जो बंटवारा होगा उत्तराधिकार के तौर पर, वो उसका ऑर्डर, उसका क्रम क्या होगा, यानी कि जो डॉटर है वो जो उसके पास उस समय प्रॉपर्टी थी तो वो प्रॉपर्टी किसमें डिवॉल्व होगी।
अब अगर कहें तो जो पहला क्वेश्चन था कि क्या एक जो सोल डॉटर यानी कि इकलौती जो बेटी है को अपने पिता की अलग-अलग संपत्ति में जो कि हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम 1956 के लागू होने से पहले उसको विरासत में मतलब उसको मिली थी, क्या उसे वो जो विरासत में मिली थी उसे राइट था उसे विरासत में लेने का? 1956 के लागू होने से पहले अगर कोई इकलौती बेटी अपने पिता की कोई संपत्ति उसकी मृत्यु के बाद रिसीव कर रही है तो क्या वो विरासत में लेने की हकदार है? सबसे पहला इशू यही था, क्योंकि जो वुमेन्स को राइट मिले थे वो 2005 के अमेंडमेंट के थ्रू मिले थे। तो यहाँ पे जो कोर्ट थे उन्होंने आ, कुछ सोर्सेस के थ्रू ये पता लगाने की कोशिश करी कि जो 1956 से यानी कि उससे पहले के जो लॉ थे उनके अंदर क्या फीमेल जो है, डॉटर जो है, उसको राइट था अपने फादर की प्रॉपर्टी रिसीव करने का। तो उसमें कुछ जो आपके स्मृति वगैरह थी और धर्मशास्त्र थे उनका उन्होंने डिटेल से एनालाइज किया, जिसमें पाया कि जो विष्णु है उसमें लिखा हुआ है the wealth of a man, कि एक जो पुरुष है अगर जो उसकी प्रॉपर्टी होती है, हु लीव्स नो मेल, जो अपने पीछे कोई जो मेल है यानी कि कोई पुरुष वारिस नहीं छोड़ता, यानी कि जिसके कोई पुरुष वारिस नहीं है, issues goes to his wife, तो वो उसकी वाइफ को जाती है, यानी कि वो प्रॉपर्टी उसकी वाइफ को जाएगी। ऑन फेलियर ऑफ हर, और अगर उसकी वाइफ भी जीवित नहीं है तो टू his daughter, तो फिर उसकी जो डॉटर है वो उसको जाएगी। उसके बाद बृहस्पति में लिखा हुआ है the wife is pronounce successor of wealth of her husband, कि जो वाइफ है वो सक्सेसर कहलाई कहलाई जाती है, सक्सेसर होगी अपने हस्बैंड की प्रॉपर्टी की। इन हर डिफॉल्ट यानी कि उसके ना होने पर the daughter, in her default the daughter, यानी कि उसके डिफॉल्ट पर उसके ना होने पर जो प्रॉपर्टी है वो डॉटर को जाएगी एज अ सन, बिल्कुल बेटे की तरह। वहीं उन्होंने स्मृति चंद्रिका में जो चैप्टर 11 है उसका सेक्शन 2 क्लॉज 5 और 6 में दिया गया है, मीनिंग दी हुई है कि अदर अगर कोई पिता है और उसके कोई पुत्र नहीं है तो जो उसकी प्रॉपर्टी है वो कौन लेगा, जबकि उसकी जीव जो डॉटर है वो जीवित है। इसका आंसर देती है। वहीं मनु की अगर बात करें तो मनु में ने भी यही कहा है कि जो पुत्र है और जो पुत्री है वो पुत्री जो है इक्वल होती है सन के, तो how then can any other inherit his property. तो जब किसी जो कोई पर्सन है उसका अगर पुत्र है, अगर पुत्र नहीं है तो जो पुत्री है वो भी इक्वल है, यानी कि डॉटर भी इक्वल है बेटे के, तो कोई अन्य व्यक्ति जो है उसकी प्रॉपर्टी क्यों ले।
उसके बाद नारदा में लिखा हुआ है aware the equitableness of the proposition that it is the daughter who should succeeded on the failure of the son and widow says no failure of male issue the daughter inherits for she is equal a cause of perpetuating the race. इसमें ये कहा है कि नारदा में कहा है कि जहां पर जो डॉटर अगर जीवित है तो नॉर्मल सी बात है कि जो कोई मेल है उसकी जो प्रॉपर्टी है उसके अगर सन पुत्र जीवित नहीं है, ठीक है, तो विडो को जाएगी, और विडो भी नहीं है तो on the failure of male issue, अगर कोई मेल नहीं है फैमिली का तो वो डॉटर इनहेरिट करेगी, यानी कि जो प्रॉपर्टी है फादर की वो डॉटर को जाएगी। वहीं पर जो हिंदू सक्सेशन से पहले कुछ बुक्स थी उनका भी रेफरेंस लिया, उनको भी जो है उनका भी एनालाइज किया कोर्ट ने, और उसमें भी यही पाया कि जो 1956 से पहले थे, अगर जो कोई मेल था उसके कोई सन नहीं होता था या वाइफ भी जीवित नहीं होती थी, तो अगर उसकी डॉटर होती तो प्रॉपर्टी उसकी डॉटर जो है इनहेरिट करने के लिए एंटाइटल थी। वहीं पर बात करें तो सुप्रीम कोर्ट ने कुछ केस जो हैं उनको भी उनका भी रेफरेंस लिया, जिसमें ये केस आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहे हैं। अब आते हैं डिसीजन पे। डिसीजन की अगर हम बात करें तो सबसे पहला हमारा इशू यही था कि जो कपाई अम्मल हैं वो अपने फादर की प्रॉपर्टी, जबकि उनके फादर की डेथ 1956 के एक्ट से पहले हो गई थी, वो एंटाइटल्ड है उस प्रॉपर्टी में कि नहीं, उन्हें प्रॉपर्टी का राइट था या नहीं था। सबसे बड़ा इशू तो यही था। तो जो कोर्ट थे उन्होंने क्या किया, उन्होंने जैसे हमने देखा कि उन्होंने धर्मशास्त्र, स्मृति और आपकी मिताक्षरा जो स्कूल्स है उसको डिटेल्स एनालाइज किया, और आपका कुछ जो बुक्स थी जो 1956 एक्ट से पहले काफ़ी पुरानी जो ऑथर्स थे उनके थ्रू लिखी हुई थी, उसमें उसका सॉल्यूशन देखा, और आपके कुछ जो केस थे प्रिवी काउंसिल्स के उनको डिटेल एनालाइज किया, और उन्होंने ये पाया कि प्राचीन हिंदू विधि के अंतर्गत भी जो इकलौती बेटी होती थी उसको राइट होता था अपने फादर की प्रॉपर्टी पे, अगर वो सोल सर्वाइवर थी, अगर वो एकमात्र मतलब बेटी थी उसकी, एक इकलौती बेटी थी और उसके कोई बेटा नहीं था, तो वहां पर जो प्रॉपर्टी है अगर उसकी जो डिसीज्ड है यानी कि जो मृतक है उसकी वाइफ भी नहीं है और बेटा भी नहीं है, सिर्फ बेटी है, बेटी बची हुई है, तो बेटी एंटाइटल थी उस प्रॉपर्टी की। तो यहाँ पे डिसीजन में कोर्ट ने कहा कि the property was admitted self acquired property of Murappa. की पहली चीज तो ये है कि जो प्रॉपर्टी थी वो मुरप्पा की सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी ना थी, एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी थी। Despite being joint family, अपॉन his death intestate, भले ही जब उनकी डेथ हुई थी, निर्वसीयत जब उनकी डेथ हुई थी, भले ही वो एक जॉइंट फैमिली में रह रहे थे, लेकिन his sole survivor daughter Kapayammal will inherit by inheritance. लेकिन तब भी जो उनकी सोल सर्वाइवर डॉटर हैं, एकमात्र उनकी जो पुत्री हैं, वो एंटाइटल्ड होंगी इनहेरिटेंस उत्तराधिकार के तौर पर प्रॉपर्टी जो है उनको मिलेगी, ना कि सर्वाइवरशिप उत्तरजीविता के आधार पर उनके जो है जो उत्तरजीवी हैं उनको मिलेगी। दूसरा, अब यहाँ पे ये सॉर्ट आउट हो गया पहला इशू हमारा कि एंटाइटल्ड थी कपाई अम्मल अपने फादर की प्रॉपर्टी लेने के लिए। अब दूसरा हमारा इशू ये था कि अब यहाँ पर कपाई अम्मल थी, अब उनकी भी डेथ हो गई है। अब बात आ रही है कि जब कपाई अम्मल की डेथ हो गई है तो अब उनके पास जो प्रॉपर्टी है वो किस तरह से डिवॉल्व की जाएगी। तो यहाँ पर जो कोर्ट था उन्होंने सेक्शन 14 अप्लाई किया hindu succession act का, जो हम अभी पीछे पढ़ के आ रहे हैं। उसके अकॉर्डिंग उसमें लिखा हुआ था कि in this case which declares the property of Kapayammal to be her absolute property. अगर आपको याद हो तो सेक्शन 14 क्लॉज 1 हमने रीड आउट किया था कि जो भी एक्वायर्ड की जाती है किसी हिंदू महिला के द्वारा कोई प्रॉपर्टी, तो वो उसकी एब्सोल्यूट प्रॉपर्टी होती है। और प्रॉपर्टी जो हमारा था उसकी एक्सप्लेनेशन भी हमने देखी, सेक्शन 14 क्लॉज 1 के बाद एक्सप्लेनेशन दी गई थी कि कौन-कौन सी प्रॉपर्टी उसकी एब्सोल्यूट प्रॉपर्टी मानी जाएँगी। तो उस प्रॉपर्टी के अंदर हमने ये भी देखा था कि अगर इनहेरिट के थ्रू यानी कि विरासत के थ्रू अगर कोई प्रॉपर्टी किसी स्त्री महिला को मिल रही है तो वो उसकी एब्सोल्यूट प्रॉपर्टी होगी। तो यहाँ पर जो कोर्ट था उन्होंने कहा कि कपाई अम्मल की प्रॉपर्टी कपाई अम्मल की एब्सोल्यूट प्रॉपर्टी थी, इसलिए सेक्शन 14 उस पर अप्लाई होगा। नेक्स्ट आपका सेक्शन 15 क्या कह रहा था, कोर्ट ने यह भी बताया कि सेक्शन 15 ऑफ hindu succession act का ये कहता है कि अगर कोई फीमेल की मृत्यु हो जाती है बिना वसीयत किए हुए और उसका कोई जो है उत्तराधिकारी भी नहीं है, तो उसकी जो प्रॉपर्टी है अगर उसने अपने फादर या मदर से रिसीव की है तो वो उसके फादर के हायर्स जो वारिस हैं उनमें चली जाएगी। और अगर कोई प्रॉपर्टी कोई महिला अपने हस्बैंड से या इन लॉस यानी कि अपने ससुर वगैरह से अगर रिसीव करती है तो वो उसके जो हस्बैंड है उसके वारिस और हेयर्स में क्या हो जाएँगी, डिवॉल्व हो जाएगी, उनको चली जाएगी। अब क्योंकि सेक्शन 14 अप्लाई हो गया, यानी कि वो उसकी एब्सोल्यूट प्रॉपर्टी मानी गई और उसको गवर्न कर दिया गया hindu succession act 1956 के अकॉर्डिंग, तो यानी कि उसकी जो एब्सोल्यूट प्रॉपर्टी है वो सेक्शन 14 के अकॉर्डिंग उसकी एब्सोल्यूट प्रॉपर्टी है और सेक्शन 15 के अकॉर्डिंग वो डिवॉल्व की जाएगी। यानी कि इसका मतलब ये है कि इसमें कहा गया था 15 में कि जब उसका कोई वारिस नहीं है, अब यहाँ पे जो कपाई अम्मल थी उनके कोई वारिस नहीं था, उन्होंने जो प्रॉपर्टी रिसीव की थी वो किससे रिसीव की थी, अपने फादर से रिसीव की थी। तो अगर सेक्शन 15 अगर आपको याद हो तो उसमें ये लिखा गया है, सेक्शन 15 कहता है कि अगर जो फीमेल है, हिंदू फीमेल है, अगर वो इंटेस्टेड उसकी डेथ हो जाती है, बिना वसीयत किए हुए उसकी मृत्यु हो जाती है और उसका कोई उत्तराधिकारी भी नहीं है, कोई सन भी नहीं है, डॉटर भी नहीं है और सन या डॉटर का कोई आ, मतलब बच्चे भी नहीं है उसके, तो वहाँ पर उसकी प्रॉपर्टी अगर फादर से उसे मिली है तो उसकी फादर को में वापस, जो फादर के वारिस हैं उसको वापस चली जाएगी। तो यहाँ पे जो प्रॉपर्टी मिली थी कपाई अम्मल को, वो मिली थी अपने फादर से, तो नॉर्मल सी बात है कि उनकी प्रॉपर्टी किसको चली जाएगी, उसके फादर के हेयर्स को, यानी कि यहाँ पे जो प्रॉपर्टी है वो चली जाएगी आपकी मुरप्पा के जो भाई थे उनके वारिसों को। अब हमारे यहाँ पे जो पहला इशू था कि जो कयापी अम्मल थी उनको अपने फादर की प्रॉपर्टी का राइट था या नहीं था, ये हमारा सॉल्व हो गया। दूसरा, अब जो कपाई अम्मल थी उनकी डेथ हो गई है तो उनकी प्रॉपर्टी किस तरह से रिवॉल्व की जाएगी, किस तरह से आ, किस तरह से उनकी विभाजन होगा उनकी जो प्रॉपर्टी है उसका उसका भी आ, जो है सॉल्यूशन हो गया। अब एक क्वेश्चन अब हमारा बचा हुआ है ये कि यहाँ पे जो गरुंथा गौंडियर थे, अब क्योंकि जो कपाई अम्मल थी इनकी जो प्रॉपर्टी थी वो रामास्वामी गौंडर यानी कि जो मोरप्पा थे, मोरप्पा यानी कि फादर से कपाई अम्मल को प्रॉपर्टी रिसीव हुई थी। अब क्योंकि कपाई अम्मल के कोई भी वारिस नहीं था तो इसलिए जो प्रॉपर्टी थी वो कहाँ चले गई, मोरप्पा के जो है हेयर्स यानी कि उसके वारिसों में। अब यहाँ पे जो रामास्वामी थे उनकी भी डेथ हो गई। अब उनके जो बेटे थे गुरुंथा गौंडियर, उन्होंने कहा कि क्योंकि ये जो प्रॉपर्टी है ये 1949 से पहले की प्रॉपर्टी है, इसलिए इस पर जो बेटी हैं, जो चारों बेटियाँ हैं, उनका कोई राइट नहीं है। तो यहाँ पर अब ये वाला इशू आया कि क्या यहाँ पे जो ये बेटियाँ हैं इनका राइट है या नहीं है इस प्रॉपर्टी पे, क्योंकि जो प्रॉपर्टी थी, जो मुरप्पा गौंडियर थे उनकी डेथ 1949 को हुई थी। तो इसका सॉल्यूशन जो है कोर्ट ने क्या दिया, the succession of the suit properties open 1967 की जो सक्सेशन की सूट प्रॉपर्टीज है, जो मतलब प्रॉपर्टी है, इशूड प्रॉपर्टी है एक तरह से, जो सूट में प्रॉपर्टी है, वो ओपन हुई थी 1967 में। 1967 में ओपन हुई थी, यानी कि जो प्रॉपर्टी कपाई अम्मल से मिली थी वो 1967 में कपाई अम्मल की डेथ हुई थी। तो वो जो उनकी डेथ हुई 1967 में, अब यहाँ पर जो सक्सेसरशिप आपको मिली है ये उनकी डेथ के बाद ही मिली है। Upon the death of Kapai Ammal, और जो कपाई अम्मल की डेथ थी वो क्या थी, 1956 का जो एक्ट था उस टाइम शैल अप्लाई, वो एक्ट अप्लाई करता था, यानी कि उनकी, अ, जो ये एक्ट बन चुका था, इस एक्ट के बनने के बाद ही 1967 में उनकी डेथ हुई थी, इसलिए जो है ये एक्ट अप्लाई करता है। And thereby Ramaswamy Gounder's daughter being class 1 heirs of their father too. यहाँ पर जो रामासामी गौंडियर हैं उनकी जो डॉटर्स हैं, जो उनकी बेटियाँ हैं, वो क्लास 1 की हायर्स होंगी, यानी कि यहाँ पर जो अब प्रॉपर्टी किसमें चली गई, अब प्रॉपर्टी नॉर्मल सी बात है जो, अ, उम, रामास्वामी गौंडियर थे उनके पास चली गई, मुरप्पा की प्रॉपर्टी अब उनके भाई को चली गई। तो अब जब रामास्वामी गौंडियर है, अब प्रॉपर्टी उन पे गई तो उनकी प्रॉपर्टी किसको डिवाइड मतलब जाएगी, उनके फर्स्ट क्लास के हेयर्स को, सक्सेशन एक्ट के अकॉर्डिंग। और फर्स्ट क्लास के जो हेयर्स होते हैं उसमें सन एंड डॉटर दोनों आती हैं। तो being the class of heirs of their father too shall also be heirs and entitled one fifth share, one fifth share in the each of suit properties. अब जो भी प्रॉपर्टीज है, सूट की जितनी भी प्रॉपर्टीज है, उसका 1/5 शेयर उसकी जो डॉटर्स हैं वो लेने के लिए एंटाइटल्ड हैं। क्यों? क्योंकि वो क्लास 1 की हेयर्स। तो ये था हमारा HINDU SUCCESSION ACT 1956 से रिलेटेड आपका केस जो करंट में बहुत हाईलाइटेड है। तो आई होप कि आपको ये समझ में आया होगा। And at last, thanks for watching. Please like, share and subscribe. Take care. Bye bye.